तो चलिए अब हम सभी लोग देखते हैं अभिवृद्धि एवं विकास के सिद्धांत। ये अभिवृद्धि अभी हम लोगों ने देखा क्या, अभिवृद्धि और विकास में अंतर। अब हम लोग देखेंगे इससे संबंधित जो सिद्धांत बनाए गए हैं उन सारे सिद्धांतों को, जो अलग अलग सिद्धांत दिए गए हैं। तो उसी क्रम में एक एक लोगों का नाम हम आगे करते चलेंगे, बहुत सारे सिद्धांत इसमें आए उसमें भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो गैरिसन तथा अन्य के अनुसार जब बालक विकास की एक अवस्था से दूसरी अवस्था में प्रवेश करता है तब उसमें कुछ परिवर्तन दिखते हैं। जब भी वह एक अवस्था से, जैसे शैशवावस्था से बाल्यावस्था या बाल्यावस्था से किशोरावस्था, इस तरीके से जब जब भी वह क्या होता है परिवर्तन, अगर वह एक ही जैसा रहता तो फिर उसको अलग करने की कोई जरूरत ना पड़ती, उसकी अवस्था को बदलने की जरूरत ना पड़ती। तो यहाँ पर ध्यान देना, जब एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बच्चा प्रवेश करता है तब उसमें कुछ परिवर्तन दिखाई देते हैं। अध्ययनों ने सिद्ध कर दिया कि यह परिवर्तन जो हैं सब यही परिवर्तन निश्चित सिद्धांत के अनुसार होते हैं। तमाम अध्ययन किया गया, बहुत सारा उस पर रिसर्च किया गया, तब जाके पता चला कि जब बच्चा एक एक स्टेज से दूसरे स्टेज में जाता है तो उसके अंदर कुछ परिवर्तन होता है, और जो वह परिवर्तन हो रहा है उनमें एक निश्चित सिद्धांत होता है, निश्चित सिद्धांत के अनुसार परिवर्तन होता है। इन्हीं को हम लोग बाल विकास के सिद्धांत कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहेंगे, बाल विकास के सिद्धांत। ठीक है, तो क्या मिला यहां से, गैरिसन तथा अन्य के अनुसार जब बालक विकास की एक अवस्था से दूसरी अवस्था में प्रवेश करता है तब उसमें कुछ परिवर्तन दिखाई देते हैं। अध्ययनों के बाद यह पता चला कि जो यह परिवर्तन हो रहा है यह निश्चित सिद्धांत के अनुसार हो रहा है। इसी को, इसी जो निश्चित सिद्धांत है, इन्हीं सिद्धांतों को हम बाल विकास के सिद्धांत कहते हैं। जब बालक विकास के एक अवस्था से दूसरी अवस्था में प्रवेश करता है तब उसमें कुछ परिवर्तन होते हैं। ये परिवर्तन निश्चित सिद्धांत के अनुसार होते हैं और वो जो सिद्धांत है उन्हीं सिद्धांतों के बारे में हम लोग यहाँ पर एक एक करके चर्चा करेंगे। सबसे पहला है विकास की दिशा का सिद्धांत। इसमें जो, जो दो दिशाएं के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, सिफलोकॉडल और प्रॉक्सिमोडिस्टल जो भी है उस पर अभी हम चर्चा करेंगे। तो ध्यान देना, यह विकास की दिशा, उसमें मतलब दिशा को लोग ध्यान में रखते हुए इस पे काम किया गया है। तो वृद्धि व विकास की अपनी ही दिशा होती है, अपनी एक दिशा होती है वृद्धि और विकास दोनों की। इसके अनुसार बालक का विकास सिर से पैर की दिशा में होता है। ठीक, बालक का विकास कहाँ होता है, सिर से पैर की दिशा में होता है। अर्थात बालक की परिपक्वता गर्भाधान के बाद, गर्भाधान को नहीं, गर्भाधान के बाद, ठीक, गर्भाधान पहले कैसे कर लोगे भाई, तो बालक की परिपक्वता गर्भाधान के बाद सिर से पैर की ओर होती है। मतलब मतलब क्या हुआ, पहले सिर विकसित होगा, फिर धीरे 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 पैर के माने और अंग तब बाद में विकसित होंगे। उसके बारे में अभी हम चर्चा करते हैं। इस प्रकार के विकास को मस्तक बोधमुखी विकास एवं केंद्र से परिधीय विकास कहते हैं। केंद्र से परिधीय विकास कहते हैं या इसको कहते हैं मस्तक बोधमुखी। अभी इसके अंग्रेजी वाले शब्द से आप लोग परिचित होंगे, हम चर्चा करते हैं। बच्चा पहले सिर हिलाना सीखता है, फिर उठना तथा उसके बाद बैठना सीखता है। उठाना बैठना ये सब सब कुछ, ठीक है। तो पहले सिर हिलाता, माने पहले सिर वाला काम करता है वो, फिर धीरे धीरे छोटे छोटे अंगों की ओर, फिर पैर वगैरह जो भी है वह, तो मतलब हाथ पैर तब बाद में हिलाता है, तो पहले सिर हिलाता है, माने सिर वाला काम पहले करता है, हाँ नहीं करता है, फिर धीरे धीरे हाथ पैर मारते मारते फिर मतलब हाथ तब पैर आता है। तो इसलिए इसको कह दिया गया है सिर से पैर की दिशा में, ठीक है। आगे देखिएगा, कुप्पू स्वामी ने लिखा है कि विकास सिर पदाभिमुख मतलब सेफलोकोडल, इसको आप ध्यान देना, यह जो अंग्रेजी है कई बार देखने को मिलती है। और समीप दूराभिमुख मतलब समीप से दूर के मतलब प्रॉक्सिमो डिस्टल क्रम में होता है। यह कुप्पू स्वामी लिखे कि विकास दो तरीके से हो सकता है, या तो सेफलोकॉडल या फिर प्रॉक्सिमो डिस्टल के तरीके से। ये जो सेफलोकॉडल है इसमें क्या होता है, इसमें विकास सिर से पैर की ओर होता है। इसमें जो सेफलोकॉडल होता है इसमें विकास सिर से पैर की ओर होता है, और जो जो प्रॉक्सिमो डिस्टल होता है इसमें बालक का विकास केंद्र से प्रारंभ होकर के परिधि की ओर होता है, ठीक। केंद्र से प्रारंभ होकर के परिधि की ओर, अर्थात सेंटर टू, मतलब पहले सेंटर में होता है, फिर बड़ी बड़ी चीजें होती है, फिर फिर उसके परिधि की ओर चलता है। अर्थात मतलब क्या है कि पहले रीढ़ की हड्डी का विकास होता है, उसके बाद धीरे धीरे भुजाओं का विकास होता है। जैसे अगर हम बात करें, जैसे सेंटर, सेंटर से परिधि की ओर, तो मतलब जैसे रीढ़ की हड्डी हो गई, सपोज करो रीढ़ की हड्डी हो गई, तो रीढ़ की हड्डी का विकास पहले होता है, उसके बाद फिर अंग, हाथ पैर जो भी उससे जुड़े हैं उसका विकास होता है। तो सेंटर से, सेंटर से परिधि की ओर, ठीक है, यहाँ परिधि कर लीजिए, ज्यादा सही रहेगा। आई बात समझ में? तो रीढ़ की हड्डी विकसित हुई, उसके बाद फिर हाथ पैर विकसित हुए, फिर अंगुलियां वगैरह विकसित हुई, मतलब सेंटर टू सेंटर से परिधि की ओर हो रहा है। तो दो तरीके से होता है, एक हो जाता है सेफेलोकॉडल और एक होता है प्रॉक्सिमो डिस्टल। सेफेलोकॉडल में क्या होता है, वही जैसे बात बताने, पहले पैर हिलाता, पहले सिर वगैरह हिलाता है, उसके बाद तो फिर हाथ पैर हिलाता है, इस तरीके से। तो एक तो वह विकास हो गया, और ये जो प्रॉक्सिमो डिस्टल होता है यह केंद्र से प्रारंभ होकर करके परिधि तक चलता है, ठीक। आगे चलिए देखते हैं हम लोग विकास की दिशा, विकास की दिशा, आयु और विकास की क्रिया। चलिए अब हम लोग इसको देख लेते हैं। प्रथम माह, विकास की एक तरीके से कहते हैं, विकास की क्रिया के ज़्यादा सही, दिशा नहीं, क्रिया कहो यहाँ ज़्यादा सही रहेगा। विकास की क्रिया पे हम लोग देखेंगे कि कब कब किस किस समय में कौन कौन से महीने में आ, कौन कौन सा आ, अंग जो है किस किस तरीके से क्या क्या विकास होता है। तो पहले माह में सिर को उठाना सीखता है बच्चा। पहले पहले तो शुरू में तो क्या करता है, चाहे जैसे कर दो उधर ही रहता है, लेकिन जो पहला माह बीतते बीतते क्या होता है, बच्चा सिर को उठाना सीखता है। माने उसके अंदर वो वो सीखता क्या है, धीरे धीरे वो विकसित हो जाता है, उसका विकास होता है। तीन माह में बच्चा क्या करता है, गतिशील वस्तु पर नेत्र नियंत्रण करता है, अर्थात जो चल रही है, पहले जो चला गया वो चला गया, वो ध्यान नहीं था, लेकिन अब जो चल रहा है उसको वो देख सकता है, ऐसे देख सकता है, ठीक है। तो गतिशील वस्तु पर नेत्र नियंत्रित करने वाली तीन महीने में यह विकास होने लगता है, तीन महीने में हो जाता है विकास। पांच महीने में सहारा देने पर बैठने लगता है, माने पांच महीने का बच्चा है अगर, तो उसको अगर आप किसी चीज से आप टेक लगा दोगे, कुछ सहारा दे दोगे, तो क्या हो जाएगा उस पर अब अब वो बैठ सकता है। तो ये सब क्या है, सब एक एक क्रम में हो रहा है। छठवें और सातवें महीने में बिना सहारे के बैठने लगेगा, माने छठवें से सातवें महीने, सातवें महीने तक बीतते बीतते बच्चा क्या करेगा, फिर उसको सहारा देने की जरूरत नहीं है, वो फिर स्वतः ही बैठने लगता है। आठवें महीने में, सातवें आठवें महीने में वही होता है, कुछ बच्चे सातवें में कर लेते हैं, कुछ महीने, कुछ में बच्चों में थोड़ा जल्दी होता है, कुछ में थोड़ा सा स्लो, बस वही। सातवें आठवें महीने में कहा जाए तो सहारे से खड़े होने लगते हैं, मतलब अब अब बच्चा बैठ रहा था, अब खड़े होने की कोशिश करने लगा, तो अब जो है सातवां आठवें महीने में क्या करेगा, सहारे से लेकर के खड़े होने की कोशिश करेगा। नौवें दसवें महीने में बिना सहारा के खड़ा होने लगेगा। और एक वर्ष बीतते बीतते, एक वर्ष बीतते बीतते क्या करेगा, बिना सहारे को वो चलने लगेगा। हालांकि पहले चलने की कोशिश करता है धीरे धीरे, फिर वो धीरे धीरे करके वो एक वर्ष बीतते बीतते, जैसे ग्यारहवें बारहवें महीने में वो जब वो खड़ा होने लगा तो थोड़ा बहुत कोशिश करेगा, और ग्यारहवें महीने में आसपास में बारहवें महीने तक बीतते बीतते, अर्थात एक साल बीतते बीतते बच्चा क्या करता है, बिना सहारे के धीरे धीरे चलना स्टार्ट कर देता है। दो वर्ष में दौड़ना, टेढ़ी मेढ़ी लकीरें खींचना, दौड़ने लगता है बच्चा, टेढ़ी मेढ़ी वो ऐसे लकीरें भी छोटा मोटा खींचने में स्टार्ट कर देता है। तीन से चार वर्ष बीतते बीतते कूदना, साइकिल चलाना, ये सब जितने भी है, ठीक है, ये सब वो धीरे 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 कोशिश करने लगे। तो यह रही समय, ये समय आप ध्यान देना कि पहले महीने में सिर को उठाना, तीसरे महीने तक, तीसरे में बीतते बीतते गतिशील वस्तुओं पर नियंत्रण करना, अर्थात जा रहा है कोई वस्तु उसको देखते रहना, जैसे बिल्ली आई बिल्ली गई तो उसको भी देख सकता है। पांचवें महीने में सहारा देने में बैठने की कोशिश करने लगता है, अर्थात सहारा देने पर बैठ जाएगा पांच महीने में अगर रहता है तो। छठवें से सातवें महीने में अगर जाए तो बिना सहारे के बैठने लगेगा। सातवें आठवें महीने में सहारे के साथ, खड़े होने लगेगा। फिर नौवां दसवां महीने में धीरे धीरे वो जो सहारे के साथ खड़ा हो रहा था, अब वो बिना सहारे के ही खड़ा हो जाता है, थोड़ा बहुत चलने की कोशिश करेगा और एक वर्ष बीतते बीतते क्या हो जाएगा, बिना सहारे के चलने लगेगा। दो वर्ष की उम्र तक जाते जाते दौड़ने लगेगा, ठीक टेढ़ी मेढ़ी लकीरें खींचने लगेगा। तीन से चार वर्ष जाते जाते कूदने वगैरह वाली जो क्रिया होती है कूदने भी लगेगा, साइकिल वगैरह होता है सब वो चलाने लगेगा। ट्राई साइकिल का मतलब होता है तीन पहिए वाला जो साइकिल होता है उसको चलाने लगेगा। अभी धीरे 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 तीन चार वर्ष के बाद में जब वो और बड़ा होगा, जब हम लोग बहुत <laughs> बड़े हो गए थे तो हमको याद है अच्छे से दस बारह महीने, बारह साल तेरह साल हो गए थे तब साइकिल चला पा रहे थे। तो यहाँ ट्राई साइकिल, वो साइकिल नहीं, हमारे कहने मतलब जब हम साइकिल केवल बोले होंगे तो आप केवल दो पहिए वाला साइकिल मत ले लेना। ट्राई साइकिल का मतलब होता है बच्चों को सीखने के लिए एक साइड में एक एक और ऐसे ऐसे लग जाते हैं पहिए, वो गिरता नहीं है बद्ध से। या ये कह सकते हैं कि जो छोटे छोटे बच्चों के खिलौने वाली गाड़ी आती है उस पर बैठ जाते हैं, वो लोग धीरे धीरे उसको करने लगते हैं। ठीक, अब फिर और बड़े होंगे, अब भाई अब कितने साल में, हम लोग तो छः दूनी बारह साल, करीब दस ग्यारह बारह साल के हुए थे तब धीरे धीरे हम लोग साइकिल चलाना सीख पाए थे, इसके पहले तो नहीं। तो वो साइकिल जो जो दो पहिए वाला साइकिल होता है, ये तीन पहिए वाला बच्चों वाला साइकिल मैं नहीं बता रहा हूँ, ध्यान देना, ठीक है। तो ये ट्राई साइकिल का मतलब बच्चे वाला, तो वो तीन से चार साल में वो धीरे धीरे फिर वो करने लगता है। और हालांकि केवल बैठ के ऐसे ऐसे हैंडल वगैरह घुमाने, जो जो खेल, जो एक तरीके से छोटी सी गाड़ी आती है बच्चों की, उस पर तो करीब दो साल में, डेढ़ से दो साल में उस पर जब बैठने लगेगा तो उस पर भी बैठ करके वो धीरे धीरे पकड़ने लगता है। लेकिन जब वो चलाने वाली बात है कि वो चलाने लगे, मतलब उसका दोनों काम करने लगे, हाथ पैर वो दोनों काम करने लगे, तो वो करीब तीन से चार साल लगे। आगे हम देखेंगे वृद्धि व विकास की गति एवं दर एक सी नहीं रहती, अर्थात वृद्धि और विकास ये दोनों की जो गति है यह एक जैसी नहीं रहती है, कोई कम या कोई अधिक हो सकता है। विकास यूं तो बराबर होता रहता है, मतलब दोनों में होता रहता है, परंतु गति हमेशा एक जैसी नहीं रहती है। पहले कभी हो सकता है कि किसी अवस्था में बहुत तेजी से कुछ विकास किया हो, फिर कुछ अवस्था तक वो स्लो हुई हो, फिर तेजी से किया हो, ऐसे। जैसे शैशवावस्था के शुरुआत में गति तीव्र होती है, बाद में मंद पड़ जाती है। जब बच्चा शिशु होता है तो बहुत तेज विकास करता है, हाथ पैर बहुत जल्दी जल्दी विकसित होता है उसका, फिर थोड़ा स्लो पड़ जाता है। पुनः किशोरावस्था के प्रारंभ में इसकी गति फिर तेज हो जाती है, बहुत सारे अंग, बहुत सारे परिवर्तन बहुत जल्दी हो जाते हैं, दो चार महीने के अंदर सब विकसित हो जाता है, परंतु यह कुछ समय पश्चात फिर से क्या होता है, स्लो हो जाता है। इस प्रकार अगर हम कहें कि वृद्धि और विकास की गति में उतार चढ़ाव आते रहते हैं तो ये बात बिल्कुल सही है। कभी बहुत तेजी से विकसित विकास करता है, फिर कुछ देर शांत होता है, फिर विकास। अच्छा, इसमें भी बहुत सारा अभी आप आगे पढ़ोगे तो उसमें भी आ, होता है कि लड़के में विकास, लड़के और लड़का अगर है तब या लड़की अगर है तब, दोनों में अलग अलग तरीके से हम अभी चर्चा करेंगे। आगे देखते हैं विकास क्रम का सिद्धांत। क्रम, तो ध्यान देना, इस सिद्धांत में गामक एवं भाषा विकास एक निश्चित क्रम में होता है। कैसे होता है? एक निश्चित क्रम में होता है। जैसे अगर भाषा के विकास की बात हम करें तो बच्चा पहले सुनता है, फिर बोलता है, फिर पढ़ता है, फिर लिखता है, मतलब एल एस आर डब्ल्यू, मतलब listening, speaking, reading and writing.
ऐसे ही जब बालक गर्भ में होता है तो उस टाइम में पहले गर्भावस्था में होता है, फिर शैशवावस्था में, फिर बाल्यावस्था में विकास होता है, उसके बाद फिर किशोरावस्था में होता है। उसका एक क्रम है। अब ऐसा नहीं कि पहले शैशवावस्था फिर गर्भावस्था फिर बाल्यावस्था, ऐसे इस तरीके से नहीं, उसका एक क्रम है। गर्भावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, फिर किशोरावस्था। पहले बच्चा गर्भ में रहता है तो उसमें जो विकास होता है, फिर शिशु होता है उसका विकास, फिर बच्चा बालक होता है वहीं तब का विकास, और जब वो किशोर अवस्था में पहुंचता है तब भी विकास। यहाँ पे जो एल एस आर डब्ल्यू इस के बारे में हम फिर सभी आगे चर्चा करेंगे। हिंदी वगैरह पेडागॉजी में आप चर्चा किए होंगे तो एक क्वेश्चन बनता है CTET में, आजकल आप देखे होंगे कि इसका विकास एक निश्चित क्रम में ही होता है, एक इसका विकास निश्चित क्रम में होता है। हालांकि बतिया कुछ तो सही था, लेकिन उस वाले ऑप्शन को न कर करके वहां पे एक और ऑप्शन दिया रहता है कि इनमें एक ये अंतः संबंधित होते हैं, L S R W listening, speaking, reading, writing, वो वाला ऑप्शन सही हो जाता है। उसमें देते हैं ना कि जो सबसे सटीक उत्तर हो उसको चुन करके लिखो, तो उस वाले ऑप्शन में ध्यान देना, उस वाले ऑप्शन को करेक्ट करते हैं। वो हिंदी पेडागॉजी में आता है, संस्कृत में भी एक दो जगह क्वेश्चन वह आया है, तो आप ध्यान देना। इस इस निश्चित क्रम में सिखाया जाए सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, तो उसमें थोड़ा सा अच्छे से सीख पाता है बच्चा। लेकिन कभी कभी क्या होता है, कुछ चीजें आगे पीछे भी होती रहती है। जैसे हम अभी बहुत अच्छे से बहुत अच्छा श्रोता नहीं हुए तभी हम बोलने लगते हैं, बहुत अच्छा वक्ता नहीं हुए तभी हम पढ़ने लगते हैं, और बहुत अच्छे पढ़ने वाले नहीं तभी हम लिखने लगते हैं, तो अंतर संबंधित है। हाँ, उसका एक क्रम है। अब अगर वो क्वेश्चन में, अगर उस ऑप्शन में बल्कि हमको लगता है कि एक क्लियर बात लिख देते, वहां पे हमको लगता है कि कुछ न कुछ CTET वालों को ऑप्शन में करेक्शन करना चाहिए, जिससे जिससे एकदम जो है क्लियर हो जाए। वहां लिखें कि सुन, जो भाषा का विकास है यह इसी क्रम में होता है, जो बात कहें वही लिखते हैं, वह यह इसी क्रम में ही होता है, अगर लिख देते तो आराम से गलत हो जाता। हाँ, इसी क्रम में होता है, वो भी दबाव देता है कि इसी क्रम में होता है, लेकिन या विकास का यही क्रम है कह देते तो थोड़ा दबाव माने देने वाली बात, जबरदस्ती नहीं, हम इसी क्रम में ही होगा, नहीं अदरवाइज नहीं हो पाएगा, तो वो काटने में थोड़ी सी आसानी होती। वहां लिखते हैं अगर इसी क्रम में ही होता है तो तब वहां पे मिल जाता है इजिली कि सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना ये आपस में एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं, तो उस वाले को थोड़ा सही करना आसान होता है, अदरवाइज लोग गलत कर देते हैं। हालांकि विकास इस क्रम में होता है, इसी क्रम में होता है या इसी क्रम में ही होता है, थोड़ा सा ऐसा जब ऑप्शन आता है तो ऑप्शन में आपको देखना पड़ेगा। फिलहाल यहाँ हम बात कर रहे थे गर्भावस्था में पहले विकास होता है, फिर शैशवावस्था, बाल्यावस्था, फिर किशोरावस्था। परस्पर संबंध का सिद्धांत, जो ये संबंध होते हैं कि इसके साथ या इसके साथ या इसके साथ, क्या मतलब? इस सिद्धांत के अनुसार बालक के विकास के सभी स्वरूप, कौन कौन विकास होता है, जैसे शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास, संवेगात्मक विकास, ये हम कुछ चार पांच जो नैतिक विकास वगैरह होता है ना, इसे कुछ चार पांच हम विकास के बारे में आगे पढ़ेंगे। करें सभी के सभी जो विकास हैं एक दूसरे से संबंधित होते हैं। ऐसा नहीं है कि पूरी शरीर का विकास हो जाए तब मस्तिष्क का विकास होना प्रारंभ हो, फिर जब पूरे मस्तिष्क का विकास हो जाए तब सामाजिक विकास हो, ऐसा नहीं है, सब साथ साथ चलता रहता है, सब साथ साथ चलता रहता है। ठीक, तो यह एक दूसरे से परस्पर संबंधित होते हैं, जैसा कि मैं अभी पीछे वाले आप एग्जाम्पल में बताया। वही बोल रहे हैं कि गौरीशन और अन्य कथन, अन्य का कथन है कि शरीर संबंधित दृष्टिकोण व्यक्ति के विभिन्न अंगों के विकास में सामंजस्य और परस्पर संबंध बल देती है। अर्थात यही बात कहना चाहते हैं कि वे सब एक दूसरे से परस्पर संबंधित होते हैं। हाथ का विकास, पैर का विकास, आंख का विकास, जिहवा का विकास, वो एक साथ होता रहता है। ऐसा नहीं कि पहले हम देखने वाला पूरा अच्छे से कर लेंगे तभी बोलने वाला विकास होगा। मतलब आंख पूर्ण रूप से विकास हो जाए तब जिहवा का विकास हो, जिहवा का पूर्ण रूप से विकास हो जाए तब हाथ का विकास हो, हाथ का पूर्ण रूप से विकास हो जाए तब पैर का, ऐसा कुछ नहीं। वो सब एक दूसरे से क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। एक कहावत भी है कि जो शरीर से स्वस्थ होता है उसका मानसिक स्तर भी अच्छा होता है, वह सामाजिक कार्य करने में भी बहुत आगे होता है। अर्थात शरीर के स्वास्थ्य को मानसिक स्तर से, माने मानसिक स्थिति से जोड़ा जा रहा है, मानसिक स्वास्थ्य से जोड़ा जा रहा है। शरीर स्वस्थ है तो मस्तिष्क अच्छा रहेगा, मस्तिष्क अच्छा है तो आप सारा काम अच्छा करोगे, फिर आप सामाजिक जो सामाजिक विकास है आपका वो भी हो जाएगा, आप समाज में अपनी स्थान भी अच्छे से बना सकते हो। आपको पता होगा कि जब जितना आप ज्ञान लोगे, पढ़ोगे, लिखोगे, ज्ञानी बनोगे, उस ज्ञान का प्रयोग कर करके धन अर्जन करोगे, धन अर्जन करने से, धन अर्जन कर कर करके उससे क्या करोगे, आप धार्मिक कार्य करोगे, या ये कह सकते हो कि एक सामाजिक कार्य करोगे। जब सामाजिक कार्य करोगे तो तमाम जो अनुष्ठान वगैरह, व्रत, पूजा, उपवास जो भी कुछ होता होगा वो सब करवाओगे तो समाज वहां पे एकत्रित होगा, तो आपको समाज में इज्जत मिलेगी, आपका उसमें एक स्थिति बनेगा। तो सबका एक क्रम है। ठीक, आगे चले देखते हैं। विकास प्रक्रियाओं निरंतरता का सिद्धांत केवल इस तथ्य पर बल देता है कि व्यक्ति में कोई आकस्मिक परिवर्तन नहीं होता है, बल्कि विकास की प्रक्रिया अविराम गति से निरंतर चलती रहती है। निरंतर विकास का सिद्धांत का मतलब यही है कि विकास रुकता नहीं है, वो या आकस्मिक परिवर्तन नहीं होता कि अभी अभी नहीं हो रहा, अभी नहीं हो रहा, कल बहुत ज्यादा हो गया, ऐसा नहीं। यह एक क्या होता है, विकास की प्रक्रिया अविराम माने बिना रुके कंटिन्यू रूप से आगे क्या होती है, चलती रहती है। ठीक, गर्भधारण से यह प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है और मृत्यु पर्यंत चलती रहती है। इस वाले को आप अच्छे से नोट कर लेना है, कई बार आता है। गर्भधारण से लेकर के मृत्यु तक जो है यह विकास होता रहता है। चलिए आगे देखते हैं। एकीकरण का सिद्धांत। इसके अनुसार बालक पहले संपूर्ण अंगों को तथा फिर अंगों के भागों को चलना सीखता है। ठीक, माने पहले क्या करेगा, संपूर्ण अंग हाथ पैर ऐसे मारेगा, फिर फिर क्या करेगा कि उसके अब अंगुलियों वगैरह को अब हिलाएगा। जैसे आप देखिए, पहले हाथों को पूरा हिलाता, पूरे हाथ को ऐसे हिलाता है, फिर क्या करता है उसके अंगुलियों को हिलाता है, और जब कुछ और समय बीतता है तो हाथ और अंगुली सब एक साथ हिला सकता है।
पहले क्या होता है, पहले पूरा हाथ हिलाता है, ठीक, फिर क्या करता है वो केवल अंगुली हिलाता है, मतलब उस पर अब कंट्रोल होने लगा। अब फिर कुछ देर बाद में वो हाथ दो और ये दोनों अंगुली दोनों को वो क्या कर सकता है, अब हिला सकता है, मतलब वो एक साथ अब हो सकता है। तो ये चीज धीरे धीरे होता है, एक साथ एक ही दिन में ऐसा नहीं होता। विकास लंबवत न होकर चक्राकार या वर्तुलाकार होता है। अब लंबवत माने डायरेक्टली एग्जैक्टली ऐसे नहीं होता है, वो क्या होता है, थोड़ा बड़ा ऐसे होता है, वर्तुलाकार होता है, थोड़ा बढ़ते बढ़ते जाता है, ठीक है, इस टाइप से। अब इसका क्या मतलब है, इस सिद्धांत के अनुसार यदि बालक की लंबाई में वृद्धि होगी तो साथ साथ चौड़ाई में भी वृद्धि होगी। अब ऐसा नहीं है कि कोई बालक जो है पहले एकदम बड़ा हो जाए फिर वो मोटाना स्टार्ट हो, <laughs> थोड़ा बहुत होता है, थोड़ा बहुत देखने को मिलता है कि शुरुआती दोनों बच्चा कम कम मोटा होता है, थोड़ा बाद में हेल्दी हो जाता है वो वो चीज़ नहीं, मतलब अब ऐसा नहीं कि पहले केवल हड्डियां बढ़ जाए पूरा फिर ऐसा हो, ऐसा नहीं होता है, ठीक। बालक एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जब प्रवेश करता है तो उसमें उसकी विकास क्या होती है, वर्तुलाकार रूप में होता है, अर्थात लंबाई में वृद्धि के साथ साथ चौड़ाई में भी वृद्धि होती है। वंशानुक्रम, जैसे आप किसी वृक्ष को ही ले लीजिए, किसी वृक्ष को ही ले लीजिए, ऐसा नहीं कि बहुत बड़ी हो जाए फिर उसके बाद तब ये मोटाना स्टार्ट हो, ऐसा नहीं, वो क्या होता है दोनों एक साथ चलता रहता है। फिर यहाँ पे ध्यान देना, वंशानुक्रम व वातावरण की अंतःक्रिया का सिद्धांत। बालक की वृद्धि व विकास में इन दोनों का समान महत्व है। किसका किसका, वातावरण और, और जो उसका वंशानुक्रम है, ठीक, जीन वगैरह है उसका। कह रहे हैं कि बालक की वृद्धि व विकास में इन दोनों का महत्व है, समान महत्व है। मतलब किसका किसका, वंशानुक्रम और वातावरण, इन दोनों का। ये दोनों एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं या एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, कहिए ऐसे। अर्थात बालक का विकास न केवल वंशानुक्रम या न केवल वातावरण, बल्कि दोनों पर निर्भर करता है। दोनों की अंतःक्रिया के कारण उसमें विकास होता है, बालक का विकास। तो बालक के विकास में केवल वंशानु वंशानुक्रम नहीं, केवल वातावरण नहीं, बल्कि क्या, दोनों, ठीक, इन दोनों का प्रभाव पड़ता है, इन दोनों के कारण से बच्चे के अंदर विकास होता है, अच्छा होता है, ठीक। तो यहाँ पे हो जाएगा दोनों का समान। परिवार में छोटा बच्चा अपने से बड़ों को देखकर, सुनकर वह अनुकरण मतलब नकल कर करके सीखता है। एक तो उसके अंदर ये भी हो जाए कि जो वातावरण है आसपास, जो उसका माहौल है वो सीखेगा, फिर साथ साथ तो जिस परिवार से है, जिस परिवार में है या फिर उसका भी तो असर पड़ता है, यही बात है। अब वही बात है कि किसी टीचर वाले समुदाय में है तो टीचिंग वाले क्षेत्र में जाएगा, अगर वो किसी गायन वाले समुदाय में तो गायन में, अगर वादन वाले समुदाय में तो वादन में चला जाएगा, मतलब वो दोनों का असर पड़ता है।
व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत, हर बच्चा अलग अलग होता है, उसकी बहुत सारी विभिन्नताएं होती हैं, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, जो उसका समाज है या जो उसका परिवार है, जो या उसका जो उसका परिवेश है, उन सभी रूप से क्या होता है, अलग अलग होता है। तो अलग अलग ज्ञान बुद्धि भी होता होगा। एक ही आयु के दो बालक तथा बालिकाओं के शारीरिक, मानसिक, भाषा एवं संवेगात्मक विकास में भिन्नता होती है, अर्थात हर तरीके के विकास में भिन्नता होती है। भले वो एक ही साथ क्यों न पैदा हुए हों, एक ही जगह, एक ही एक ही मतलब ट्विंस ही क्यों ना हो, जुड़वा ही क्यों ना हो, लेकिन अगर दोनों अलग अलग जगह पे रह रहे हैं तो उनका उनका खान पान, रहन सहन, वातावरण जो भी है, सबका प्रभाव पड़ता है और इससे उन सभी में क्या होता है, परिवर्तन आ जाता है। जैसे बालक का विकास किसी अवस्था में बालिका से अधिक हो जाता है और किसी अवस्था में बालिका का विकास बालक से अधिक हो जाता है। अभी हम आगे बात करेंगे कि किस अवस्था में बालक तेजी से विकास किया, बालिका कम विकास की है, लेकिन एक निश्चित समय के बाद बालिका तेजी से विकास कर गई, बालक स्लो विकास किया है, ऐसा आपको दिखाई देगा। और एक एग्जाम्पल ये भी आप ले सकते हैं कि जुड़वा भाई बहन या भाई भाई हो या जुड़वा बहन बहन हो, इनके भी शारीरिक संवेग संवेगात्मक, सामाजिक, ये सब विभिन्नताएं उनमें देखने को मिलता है। उनका भी विकास एक जैसा नहीं होता है। वो सब यही है भिन्नता, व्यक्तिगत भिन्नता, माने हर व्यक्ति अलग अलग है। वही बात है, गुरुजी कहते हैं कि जब हम हम जब पूरे पृथ्वी पर दो व्यक्ति की जो अंगूठे की रेखाएं हैं, जो हाथ की एक रेखा जब समान नहीं हो सकती, तो और पूरी चीजों हम कैसे समान करने लगेंगे, ठीक है। वो बार बार यही बोलते हैं, तुलना नहीं करवाना चाहिए। अगर आपको शांतिपूर्ण तरीके से, कुशल तरीके से, सुखी पूर्वक जीवन जीना है तो किसी से आप तुलना न करवाइए। तुलना करवाएंगे परेशान रहेंगे, वहीं सोचेंगे वहीं परेशान रहेंगे। आगे देखते हैं समान प्रतिमान का सिद्धांत। समान प्रतिमान का क्या मतलब यहाँ पे अब निकल गया है आपको। यह सिद्धांत जो है सभी प्राणियों का विकास, इस सिद्धांत के अनुसार सभी प्राणियों का जो विकास है, कौन कौन विकास उसमें आता है, ध्यान देना, शारीरिक विकास, मानसिक विकास, भाषा वाला विकास, संवेगात्मक विकास, यह समान रूप से होता है सभी प्राणियों में। सभी प्राणियों में आ, का मतलब है कि अगर जैसे मान लीजिए कि छोटे से बड़े की ओर तो हाथ पैर डेवलप जैसे जिस तरीके से होता है वैसे ही होता है, मस्तिष्क हाथ पैर, खाने पीने वाली या बोलने वाली। अगर मान लीजिए आदमी ही है, आदमी में लड़का और लड़की हैं, तो उन दोनों में भी समान तरीके से होता है कि वो धीरे धीरे बढ़ेंगे और बढ़ते चलेंगे, धीरे धीरे वो बबलाना सीखेंगे, बोलना सीखेंगे, सुनना सुनना सीखेंगे, बोलना सीखेंगे, वो सब धीरे धीरे होता है। तो समान प्रतिमान, बहुत ज़्यादा मजा इसमें नहीं आया, लेकिन है वही कि समान रूप से होता है। हाँ, थोड़ा कम या थोड़ा अधिक हो सकता है, किसी में जल्दी होगा, किसी में स्लो होगा, ये हो सकता है। सामान्य से विशिष्ट क्रियाओं का सिद्धांत, देखो ये भी ये भी एक सिद्धांत है, सामान्य से विशिष्ट क्रिया वाली। पहले सामान्य चीजें होती हैं, फिर स्पेशल वाली होती है।
पहले बच्चा सामान्य क्रिया करता है और बाद में चलकर कुछ विशिष्ट क्रियाएं करेगा। जैसे क्या होता है, जैसे क्या होता है अगर हम बात करें तो बालक सर्वप्रथम उत्तेजना का अनुभव करता है, बाद में संवेगों को प्रदर्शित करता है। बालक का बचपन में रोने का तरीका अलग होता है, जब थोड़ा वो बड़ा होता है तो रोने का तरीका अलग होता है, थोड़ा और बड़ा होता है तो मन ही मन रोया करता है। और आ, कह सकते हैं मतलब कि जब वो छोटा था तो वो अलग तरीके से, थोड़ा बड़ा हुआ तो अलग, और, और बड़ा हो गया तो अलग तरीके से। ठीक, इसी तरीके से भाषा में भी विकास छोटे में कुछ अलग तरीके से, बड़े होने पे धीरे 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 वो अलग तरीके से, विशेष तरीके से हो जाता है। जैसे छोटे तरीके से, छोटे तरीके कंडीशन में देखें तो सामान्य शब्द में किसी भी पक्षी को देखता है, किसी भी पक्षी को देखता है तो सबको चिड़िया कह देता है। लेकिन जब वो धीरे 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 बढ़ने लगता है तब वो अब चिड़ियों का भी एग्जाम्पल बताएगा कि नहीं ये गौरैया है, ये तोता है, ये कौआ है, ये मैना है, ये कबूतर है, अब वो बताने लगेगा। तो पहले तो सामान्य रूप में ले लिया, सामान्य में का क्या मतलब है कि पहले वो तो सबको चिड़िया कह दिया, लेकिन ज्यो ज्यो समय बीतने लगा, ज्यो ज्यो उसका ज्ञान विशिष्ट की ओर बढ़ने लगा, विशिष्ट ज्ञान मतलब विकास होने लगा, तब त्यों त्यों क्या होने लगा, फिर वह उसके अंदर विशिष्टता आने लगी और वो पक्षियों का नाम लेने लगा। तो यही है सामान्य से विशिष्ट, अर्थात इसके अनुसार बालक पहले सामान्य क्रियाएं करता है और बाद में विशिष्ट क्रियाएं करता है। बालक पहले सामान्य चीजों को बोलता है, सीखता है, बोलता है, और बाद में चल करके विशिष्ट चीजों को सीखता और बोलता है। जैसे वही बात है कि प्रारंभ अवस्था में सभी पक्षियों को वो चिड़िया कहता है, लेकिन जब वो धीरे धीरे जानकार होने लगता है, विशिष्ट उसका ज्ञान होने लगता है, तो वो सभी चिड़ियों का नाम भी जानने लगता है, अब वो नाम बताने लगता है। तो यह इस तरीके से विकास होता है सामान्य से विशिष्ट की ओर, माने पहले चिड़िया समझना और चिड़ियों के बाद अब चिड़ियों के नाम भी जानना। ठीक, अब आगे है, अब आगे है प्रारंभिक वर्षों में तेज विकास का सिद्धांत। लो, प्रारंभिक वर्ष में बहुत तेजी से होता है। अगर मैं आपसे बात करूं तो आप पढ़ने में भी देखिए, मान लीजिए अगर आपको सपोज ये ज्योतिष नहीं आता है, शुरुआती दौर में आप बहुत कुछ जान जाओगे, लेकिन जब उसके अंदर गूढ़ चीजों को समझने वाली बात आती है फिर तो बड़ा थोड़ा थोड़ा सब सीखने होता है, तब थोड़ा थोड़ा सीखते हो। जैसे संस्कृत का ही सीखना देख लो, शुरुआती दौर में बड़े जल्दी वर्णमाला पकड़ लोगे, संधि समास सब पढ़ने लगोगे, सरल सरल क्वेश्चन तमाम बनने लगेगा, बहुत जल्दी से कर लेते हो। लेकिन जब उसी में छोटे छोटे वार्तिक, छोटे छोटे नियम, उसके गूढ़ता वाली बात को जो समझने लगते हो, फिर दिमाग चकराने लगता है, फिर स्लो हो जाता है। ठीक उसी तरीके से समझो कि प्रारंभिक वर्षों में बच्चे के अंदर विकास तेजी से होता है और फिर धीरे धीरे चलने के बाद क्या हो जाता है, थोड़ा स्लो हो जाता है। आप इसको इस तरीके से भी ले सकते हो कि जब ऊंचाई से पानी नीचे आता है तो जब जब ऊंचाई में अंतर ज्यादा होता है, पानी खोलते ही बहुत तेजी से आता है, लेकिन जब इसका पानी धीरे धीरे ऊपर उठने लगेगा, इसका पानी का तल घटने लगेगा, जब धीरे धीरे बराबर होने लगा तो फिर धीरे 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 पानी का होता स्लो होने लगता है। वही हाल यहाँ पे भी है, ठीक वही हाल यहाँ पे भी है ना। क्या कह रहे हैं कि जीवन के प्रारंभिक वर्षों में विकास अधिक तेजी से होता है, अर्थात शुरू में कुछ नहीं सीखा बच्चा बड़े तेजी से सीखता है, अर्थात अन्य अवस्थाओं की अपेक्षा, अन्य अवस्था मतलब किशोरावस्था, बाल्यावस्था, अब जो और भी प्रौढ़ावस्था है, उनकी अपेक्षा जो शुरू वाली अवस्था होती है उसमें बहुत तेजी से विकास होता है उसके अंदर। कुछ विशेष अवस्थाएं हैं, ऐसी नहीं सभी अवस्थाओं में, ठीक, उसमें तेजी से होता है। जैसे शैशवावस्था में वृद्धि और विकास तेज गति से होता है। शिशु जब होता है बहुत तेजी से बढ़ता है। जैसे अगर आप देखेंगे बच्चे का बहुत सारा दिमाग लगभग अस्सी से नब्बे परसेंट जो है दिमाग वो तीन साल के अंदर तक बढ़ जाता है, उसके बाद बहुत ज्यादा नहीं बढ़ता, ठीक, बस प्रवर्धित करता रहे उसी को। संचय और पुनरावृत्ति का सिद्धांत, संचय और पुनरावृत्ति का सिद्धांत माने स्टोर और फिर रिपीटेशन वाला। विकास संचयी होता है। इसका मतलब क्या होता है कि हम जो पहले सीख लिए वो ज्ञान अपने दिमाग में रखे हैं, अब नया चीज सीखेंगे तो उस वाले ज्ञान को लगा कर करके और जल्दी सीख लेंगे, तो रिपीटेशन वाला हो जाता है। तो कह रहे हैं विकास संचयी होता है और इसकी पुनरावर्ती होती रहती है, अर्थात वह बार बार रिपीट करती रहती है। संचयी का मतलब है जोड़ते जाना, मतलब जो हम सीखे हैं उसको भूलेंगे नहीं, फिर आगे फिर आगे फिर आगे उस वाले ज्ञान का प्रयोग करते चलेंगे और जल्दी में सीखते चलेंगे। क्या कर रहे हैं, शैशवावस्था का आत्म प्रेम मतलब स्वप्रेम, अपने के प्रति प्रेम जब किशोरावस्था में आता है तो और बढ़ जाता है, अर्थात वो देखा जाता है कि हाँ वैसा नहीं कि किशोरावस्था में जाने पर अपने लगे मारने, नहीं, वो होता है। शैशवावस्था में बालक कल्पना जगत का विचरण करता है और पुनः जब वो किशोरावस्था में आता है तो उस समय भी करते रहता है, हा? वो भी करते हुए दिखाई देता है। तो इसका मतलब उस वाले जो जो छोटे समय में किया, जैसे आप मान लीजिए कि आप प्राथमिक कक्षाओं में कुछ जोड़ना घटाना सीख रहे थे या पढ़ रहे थे, आप थोड़ा बड़े हुए तब भी आप जोड़ पढ़ रहे हैं, तब भी आप पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, ठीक। तो उसमें क्या वो चीज भूल गए जो आप प्राइमरी में सीखे थे? नहीं, वो वही जोड़ते जाओ। इसी तरीके से वह कर रहे हैं कि जब हम साइकिल चलाना सीखे तो साइकिल चलाना धीरे धीरे सीख गए, अब हम बाइक चलाना सीखेंगे तो साइकिल चलाना भूल तो जाएंगे नहीं, ठीक। उसी के उसी पर आधारित हम धीरे धीरे करके फिर बाइक भी सीख लेंगे, वो भी ज्ञान रहेगा। अभी तो जोड़ते जाओ, ज्ञान को जोड़ते जाओ। बाइक के बाद फोर व्हीलर सीख लिए, फिर एरोप्लेन सीख लिए, सब तमाम चीजों को, बुलडोजर भी सीख लेना, जिसको मन करेगा बुलडोजर भी सीख लेगा, ठीक है। ये देखते हैं, बालक का बोला, बालक का बोला गया पहला शब्द और रखा गया पहला कदम पूर्व के निरंतर विकास कार्यों के संचयी प्रगति है। अर्थात क्या मतलब है कि जब बच्चा पहली बार जब पैर रखा तब धीरे धीरे वो आगे जाएगा। ऐसा नहीं है कि पहली बार पैर रख करके थोड़ा बहुत चल रहा था चल रहा था, उसके बाद फिर भूल गया चलना, फिर उसके बाद फिर शुरू से उसको चलना सीखेगा ना, धीरे धीरे वो सीखेगा, पैर चलेगा, फिर धीरे धीरे। जैसे वही चीज सपोज कीजिए कि जब आप बचपन में पहली अवस्था में जब आप पैर रख करके धीरे धीरे चलने सीखे होंगे, जब वहीं आपको चलाया जा, जाता होगा, मान लीजिए कहीं उबड़ खाबड़ रास्ते में, कंकरीय पथरी रास्ते, देखिए आप वहां भी आप बचा बचा के चलते हैं, वही जैसा आप बचपन में बचा बचा के पैर रखते थे उसी तरीके से आप वहां भी रखोगे। सपोज करो वहां भी आगे चल चलते हैं थोड़ा और आगे, कहीं कुछ और कांटा कटीला रास्ता हो, वहां भी अगर आप देखिए वही काम करते हो, या कहीं आपका स्मूथ सरफेस हो तो वहां भी आप बचा बचा के रखते हो, वही अनुभव काम देता है जो बहुत पहले आपने प्रारंभिक अवस्था में सीखे थे। तो धीरे धीरे उसी को सीखते सीखते जाते हैं। सपोज कीजिए कि अगर आप कीचड़ में फिसल गए होंगे या कीचड़ में सीख, चलना धीरे धीरे सीख गए होंगे, तो जो अनुभव यहाँ से सीखे हैं, कभी अगर मान लीजिए कहीं रोड पर या कहीं सरफेस पर मोबिल या आयल या कोई भी तेल गिरा है तो वहां आप जब चलते हैं तो उस वाले अनुभव का प्रयोग करते हैं, उसको भूल नहीं जाते हैं कि हाँ हाँ अरे हम कीचड़ में तो चले थे लेकिन मोबिल में तो कभी नहीं चले। अब मोबिल वाला का दो बार प्रैक्टिस कर लें तब ऐसा नहीं बात है, वो सब उसी अनुभव को धीरे धीरे जोड़ता जाता है। विकास की भविष्यवाणी का सिद्धांत, अभी कौन सिद्धांत है? विकास की भविष्यवाणी। बहुत सारे जगह बताए थे ना, बहुत सारे सिद्धांत है, मजेदार है, सबको एक एक को हम समझाते चलेंगे। अगर आप लोग साथ में जुड़े रहे, एक एक को आप समझते चलोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा आपको समझने में। बस आप लोग नियमित पढ़िए, सुनिए, दो एक बार उसको अच्छे से सुन लेंगे, पढ़ लेंगे, याद रहेगा। बस आपको यही याद रखना पड़ेगा कौन कौन सिद्धांत हैं। बस सिद्धांत का नाम लेते ही आप उसके बारे में बता दोगे कि हाँ इसमें यह होता है। तो विकास की भविष्यवाणी का सिद्धांत, इस सिद्धांत के अनुसार जिस प्रकार बालक का विकास होता है उसे देखकर हम उसके भविष्य के बारे में बता सकते हैं, अर्थात उसके बारे में हम भविष्यवाणी कर सकते हैं। जो बच्चा जिस तरीके से वो सीख रहा होता है, जो भी कुछ उसके अंदर विकास हो रहा है, अब हम देख रहे हैं कि वो धीरे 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 धीरे, अब वही बात है कि दौड़ने वगैरह की या चलने की कोशिश कर रहा है, धीरे धीरे आगे बढ़िया धावक बन सकता है। अगर वो शुरुआती दौर में बहुत बढ़िया पेन लेकर के खूब अच्छे अच्छे ड्राइंग बना रहा है, बना रहा है, बना रहा है, अगर बनाता रहेगा तो बहुत अच्छा आर्टिस्ट बन सकता है। शुरुआती दौर में धीरे धीरे अगर वो सरगम का अगर प्रैक्टिस कर रहा है तो धीरे धीरे आगे आगे चलते चलते क्या करेगा, बहुत अच्छा जानकार हो जाएगा, सरगम भी गाने लगेगा, है कि नहीं, बहुत अच्छा गायन गायन करने लगेगा। फिर तो बालक के विकास को देखकर हम कह सकते हैं कि यह बच्चा बड़ा होकर क्या बनेगा या आगे भविष्य में कौन सा व्यवसाय चुनेगा जिसमें उसकी रुचि होगी, जिसको वो अच्छे से कर सकता है उसको करना चाहेगा। जैसे हम लोग देखिए, हम लोग क्या कर रहे हैं, टीचिंग वाला काम कर रहे हैं। इसी में से कोई अगर गायन कर रहा होगा तो गायन वाले काम करेगा। ध्यान देना, गाते गाते गला और बनाते बनाते कला दोनों बहुत अच्छा हो जाता है। तो जब भी कोई आप काम करेंगे, कर रह, करते रहते हैं तो धीरे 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 उसमें आपका विकास बहुत एक अच्छे लेवल का हो जाता है। आप बहुत अच्छे से उसमें आपका विकास होता है। फिर आप, आपको देख करके कोई यह तर्क लगा सकता है जरूर कि हाँ आप आगे किस क्षेत्र में काम करना चाहोगे, इस कर, इसमें आप करोगे तो अच्छे सफल रहोगे। होता है, सभी लोग ध्यान दिए होंगे, आप लोग भी देखे होंगे बहुत सारा बच्चा, अगर कोई अगर बच्चा बड़ा अच्छे से वो लेखन कार्य कर रहा होगा तो आप लोग कह सकते हैं कि आ, बेटा तुम बहुत अच्छे से लिख रहे हो, तुम आगे भी लिखोगे, बहुत अच्छा लिखोगे, डेली लिखा करो। कोई कविता लिख रहा है तो तब भी आप कहोगे कि बेटा जो है तुम कविता बड़ा अच्छा लिख रहे हो, आगे बहुत अच्छे कवि बन जाओगे, लिखते रहना, बस यही ना बोलते हो। तो वो सारी चीजें देख कर करके ऐसे ही बता दिया जाता है, तो ऐसे भविष्यवाणी कर दी जाती है या किया जा सकता है। कभी कभी कुछ लोग ऐसे भी हुए हैं जो जिंदगी भर कि ये कुछ और रहते हैं, लास्ट टाइम में करने कुछ और लगते हैं, वो भी होता है, वो तो उनका कौशल है, कौशल विकास वाली बात आ जाती है। आगे देखते हैं, विकास की परिपक्वता तथा सीखने की उपज है। विकास परिपक्वता तथा सीखने की उपज, ऐसा विकास नहीं, विकास परिपक्वता तथा सीखने की उपज है। मतलब इसका क्या है, जन्म के बाद बालक के विकास में प्रशिक्षण तथा परिपक्वता दोनों ही महत्वपूर्ण होते हैं। क्या क्या? प्रशिक्षण और परिपक्वता। क्या उसको सिखाया जा रहा है और वो किस लेवल का ज्ञान उसके अंदर अच्छे से स्टोर, दोनों महत्वपूर्ण है। अब बच्चा अगर वो कला बनाने सीखता है और आप उसको जबरदस्ती कहोगे कि तुम जो है बैट बल्ला चलाओ तो उतना अच्छा नहीं कर पाएगा। वो उसके अंदर वो, उसका हाथ पैर छोटा है, उसका अंगुलियां परिपक्व है, उसमें करने में वो कर ले रहा है, वो नहीं दौड़ पाता है फील्ड पे तो जबरदस्ती तो कर नहीं पाएगा। तो बालक का विकास इन दोनों की अंतःक्रिया पर निर्भर करता है। किस पर? प्रशिक्षण और परिपक्व। किस बात का उसको प्रशिक्षण दिया जा रहा है और कौन सी बात में वो करने में सक्षम है, क्या वो कर सकता है। विकास सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। लो भाई, कैसी संस्कृति है उससे भी वह प्रभावित होता है। बालक का विकास संस्कृत के परिवर्तन के अनुसार, संस्कृत नहीं संस्कृति, जो हम रहन सहन संस्कृति होती है, भारत में दो ही चीज बहुत बेस्ट है, एक संस्कृत और एक संस्कृति, ठीक, ध्यान देना। तो बालक का विकास संस्कृति के परिवर्तन के अनुसार प्रभावित होता है। संस्कृत के अनुरूप ही व्यक्ति का विकास होता है। संस्कृति की उन्नति बालक के विकास में उसके मात्रात्मक गुणों का विकास करती है। अब मात्रात्मक गुणों का विकास कर मतलब जिस जिस क्षेत्र में रहेगा, जैसा वहां पे लोग करते रहेंगे वैसा उसके अंदर विकास हो जाएगा। यह है संस्कृति, मतलब वही जो होता ना परिवेश, संस्कृति, जैसे हमारी भारतवर्ष की जो संस्कृति है, रहने उठने चलने, हमारे पश्चिमी सभ्यता से बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो वो वाली, जैसे हमारे यहाँ वाले लोग हैं कि जीवों पर दया करें तो दया करते हैं, ऐसा नहीं कि चाइना उधर कुछ भी मिलेगा कचड़ पचड़ करके खा जाए, ऐसा कुछ नहीं, दया करते हैं और दया करते करते उसके साथ जीने भी लगते हैं। जैसे आजकल बहुत सारे लोग हैं, अभी अपने ही क्लास में बहुत सारे लोग होंगे जो कुत्तों को लेकर सोने लगते हैं। अरे भाई, जीवों पर दया कीजिए, जीवों के साथ जिंदगी ना जीने की कोशिश करने लगिए, जीवों पर दया कीजिए, उसको मारिए मत, उसका जो भी है वो खाने खिलाने वाला जो भी कुछ आपसे हो सकता है उसको दीजिए, उसको सुरक्षा वाला कार्य कर दीजिए। अब वही बात है कि आप कुत्ते या फिर ये कहिए कि जो शेर है वह दौड़ने वाला काम करता है या घोड़ा दौड़ने वाला काम करता है, उसको आप बांध कर करके अपने यहाँ शोभा की चीज बना के रखोगे तो उसके अंदर वो तो वैसे ही बेचारा बहुत कष्ट में भुगता रहेगा। आप लोग याद कीजिए इलेवेंथ या ट्वेल्थ में अंग्रेजी में एक चैप्टर था द हार्स, याद होगा सबको, रहा होगा, तो उसमें आप सोचिए वो सब सारी कंडीशन को। तो वही बात है यहाँ पर कि हम ये कहना चाहते हैं कि छोड़िए उन सब बातों को, अदरवाइज लोगों को थोड़ा कष्ट होगा। मैं वही कहना चाहता हूँ कि आप लोग भाई कुत्ते को ठीक है दया कीजिए, वो कीजिए, उसको घूमने टहलने वाला काम है उसको करिए, उसको बिस्तर पे मत और उसको थाली में मत खिलाइए अपने साथ, उसको खाते रहिए, उसमें खिलाते रहिए, वो हमको अच्छा नहीं लगता है। ठीक है, दया कीजिए, हम नहीं कर रहे हैं कि दया मत कीजिए, जीवों पर दया कीजिए, ठीक, जीवों से के साथ जिंदगी मत जिए, किसी के साथ सोइए, खाइए, नहाइए। फिलहाल आगे चलते हैं। विकास की आरंभिक बुनियाद महत्वपूर्ण है। विकास की जो प्रारंभिक बुनियाद है, आरंभिक जो शुरुआती में जो चीजें होती है वो बहुत महत्वपूर्ण। विकास के आरंभिक नींव अत्यंत महत्वपूर्ण है। व्यक्ति की अभिवृत्ति, आदतें और व्यवहार का जो प्रारूप प्रारंभिक वर्षों में विकसित होता है, वहीं आगे आने वाले वर्षों में व्यक्ति के जीवन में समायोजन को निश्चित करता है। वो शुरुआती दौर में जिस तरीके से वो सीख रहा होगा, जिस क्षेत्र में उसका रुझान होगा, उसी तरीके से वह व्यवहार करेगा और उसी पर मतलब उसमें बदलना बड़ा कठिन हो जाएगा। अगर शुरू में वह सत गुणों से संपन्न है, वो मांस मदिरा से दूर रहना चाहता है, उसको वो एकदम, अब हमारे घर में तो बच्चा मदिरा नहीं पिएगा, लेकिन बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग होते हैं जो क्या करते हैं कि बहुत कचड़े कचड़े चीजों को खाने लगते हैं पकड़ कर करके, वो सब चीजों से अगर वह दूर है तो वह अंत तक दूर रहेगा। ठीक, वो क्या करेगा, वो अंत तक दूर रहेगा, वो फिर उधर जाएगा ही नहीं। वो फिर सतरज से सतरज तम, ये तीन जो गुण है ना, सतगुण, रजोगुण, तमोगुण, तो अगर सतगुण भी है तो वह बच्चा भगवान में श्रद्धा रहेगी, वो आध्यात्मिक की ओर चलता रहेगा, वो जन कल्याणकारी कार्य को करेगा, वो आगे चलेगा। आगे हम सभी लोग देखते हैं विकास की अवस्थाएं। ठीक, अभी हम लोग देखें क्या विकास के सिद्धांत, सिद्धांत आप लोग देख लिए। अब चलिए हम लोग देखेंगे विकास की अवस्थाएं। अब देखो यहाँ पर अलग-अलग लोगों के साथ में अलग-अलग है और इन सभी के बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे। देखो कोल के अनुसार अलग है, ठीक, इनके अनुसार अलग है, सबके अनुसार जो है अलग-अलग है, तो सभी के अनुसार अलग-अलग है। तो हम यहाँ पर एक आपको दे दे रहे हैं, फिर आगे हम लोग समझेंगे। कई बार प्रश्न जो है बनते हैं। विकास की अवस्थाएं, विकास की सामान्यतः पांच अवस्थाएं होती हैं: गर्भाधान अवस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था। यही इसका समय जो है निर्धारित किया गया है। कहीं कहीं जो है इसी में किसी किसी में दो दो पार्ट्स कर दिया गया है, जैसे बाल्यावस्था में पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्य, इस तरीके से कर दिया गया है। मूल रूप से यह है। तो गर्भाधान अवस्था, गर्भाधान से लेकर के जन्म तक के समय को गर्भाधान अवस्था कहा जाता है। माने जब गर्भाधान हुआ होता है तब से लेकर के जन्म तक, मतलब जब तक बच्चा पेट में रहता है माता के, तब तक क्या होता है, गर्भाधान अवस्था। जब बच्चा पैदा होता है, शिशु होता है, तो जन्म से लेकर के छह वर्ष तक के समय को शैशवावस्था कहते हैं। छह वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक करके तक के समय को बाल्यावस्था कहेंगे। किशोरावस्था बारह से अठारह वर्ष तक और प्रौढ़ की अवस्था अठारह वर्ष के बाद की। ध्यान दीजिएगा, इसी में थोड़ा सा उन्नीस बीस एक एक दो दो साल का ऊपर नीचे कर करके बहुत सारे लोग अपने अपने अनुसार दिए हैं। तो ये कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है कि इनके अनुसार कितना है, कभी कभी नहीं देता है कि किसके अनुसार। तो आप ये ध्यान दीजिएगा कि वो ऑप्शन में क्या सही लग रहा है, उसी के अनुसार आपका वहां बुद्धि विवेक काम करेगा। ठीक, कि शैशवावस्था यहाँ लिख दिया हम जन्म से छह वर्ष, अभी आप आगे पढ़ोगे एक से तीन वर्ष, कहीं पढ़ोगे ज़ीरो से दो वर्ष या ज़ीरो से तीन वर्ष, तो आप थोड़ा सा उसको समझिएगा अपने बुद्धि से, जैसा ऑप्शन देगा उसे कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आए रॉस। रॉस क्या बोले कि शैशवावस्था को आप एक से तीन वर्ष तक मानिए। फिर जो बाल्यावस्था वाला समय था, जो आप ऐसे देखिए ज़ीरो से लेकर करके यहां तक आओ, बारह वर्ष तक अगर हम बात करें तो ज़ीरो से छह वर्ष तक हम शैशवावस्था इसके पहले माने थे और छह से लेकर करके बारह तक हम माने थे बाल्यावस्था। अब ये क्या कर रहे हैं कि इस जो बाल्यावस्था वाला पीरियड थोड़ा सा इसको डिस्टर्ब करना चाहते हैं। ठीक, क्या करना चाहते हैं, डिस्टर्ब करना चाहते हैं। तो कर रहे हैं कि ज़ीरो से लेकर एक से लिए, उससे भी ज़ीरो नहीं लिखे, एक से लेकर करके कहे तीन तक, एक से तीन तक, हालांकि ज़ीरो रहता तो ज्यादा से रहता, अब एक से ज़ीरो से एक वाले को कुछ और वो कहना चाहते होंगे वो अलग बात है, फिलहाल उसके बारे में कुछ नहीं बोले। शैशवावस्था इन्होंने माना एक से तीन तक और तीन से लेकर के छह तक, यहाँ जो बाल्यावस्था था ना, तो बालक इसमें था बाल्यावस्था, तो इसमें जो है कुछ समय तीन साल इन्होंने कर दिया पूर्व बाल्यावस्था, बालक से पहले पूर्व बाल्यावस्था, ठीक। और ये छह से लेकर के बारह तक कह दिए यह उत्तर बाल्यावस्था, मतलब ये छह वर्ष वाली आयु को ये बालक समझ रहे हैं। तो छह वर्ष के पहले वाला तीन साल पहले पूर्व बाल्यावस्था, इसके बाद वाला उत्तर बाल्यावस्था, रास ऐसा माने हैं। उसके बाद किशोरावस्था बारह से अठारह वर्ष, रास के अनुसार थोड़ा सा इसमें देख लेना ध्यान से, कभी कभी आ जाता है कि रास के अनुसार ये पूर्व बाल्यावस्था वाली कंडीशन, तो तीन से छह वर्ष और छह से बारह उत्तर बाल्या। बाल्यावस्था को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, इसलिए थोड़ा सा पूछा जाता है। आगे चलते रहते हैं जॉन्स के अनुसार। जॉन्स क्या करते हैं, शैशवावस्था को जन्म से छह, इनका ठीक है, पहले वाला रख लिए, लेकिन बाल्यावस्था में ये सात से बारह किए, तो क्या छह से सात वाला क्या होगा, एक तरीके से उसको आप किसी में काउंट नहीं किए हो, सात से बारह वाले को उन्होंने बाल्यावस्था माना। देखो यही होता है ज्ञान। तो किशोरावस्था को इन्होंने बारह के बाद तेरह छोड़ दिया, बीच वाले को नहीं कुछ बोल रहे हैं, तेरह से अट्ठारह को बोल दिए किशोरावस्था, इसके बाद क्या है प्रौढ़ावस्था, जांस के अनुसार। तो थोड़ी थोड़ी जो अंतर है, जो चीजें हैं, उसको आप दिमाग में रखिए, बहुत ज्यादा रट भी नहीं पाएंगे, हमको मालूम है। तो थोड़ा बहुत किसी किसी में अपना सोच लीजिएगा कि ये बहुत बड़े विद्वान आदमी थे तो ऐसा कर दिए या ऐसा, अरे कब से कब तक, या लगभग यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक ऐसा होता है। शैले क्या कहते हैं कि शैशव, इन्होंने तीन ही बात में बांट दिया। शैले बोले कि जीरो से पांच वर्ष तक शैशवावस्था, छह से बारह तक जो है बाल्यावस्था, ठीक, छह से बारह वर्ष तक तो बाल्यावस्था, और किशोरावस्था तेरह से अट्ठारह वर्ष, ठीक, किशोर। तो ये ध्यान देना, आप कहीं बारह से अठारह, कहीं तेरह से अठारह, तो अगर पूछ दिया जाए कि पंद्रह साल का बच्चा क्या है तो किशोर है, वो एकदम क्लियर हो गया। अब कभी कहीं क्वेश्चन कर दे बारह वर्ष का बच्चा क्या है, फिर बड़ी समस्या हो जाए।
बारह वर्ष की अवस्था बाल्यावस्था में ही ले लेना, तेरह दे देंगे तो फिर आप किशोरावस्था में ले लेना। देखो यहाँ भी तेरह, कहीं कहीं स्पष्ट लिख दिए हैं। अच्छा कहीं लिख दिए होंगे बारह से अठारह, तब समस्या हो जाएगी, बारह वर्ष का बच्चा बालक भी होता है किशोर में भी। तो, तो अब बारह वर्ष तक अगर हम ऐसे कहें तो बालक मान लो, ठीक है ना, तेरह से अट्ठारह वाले में, क्योंकि बहुत सारे लोग तेरह से अट्ठारह कहते हैं, तो बारह को हम छोड़ ही देंगे, जाने दो। कई लोग कह दिए छोड़ दो बारह को बाल्यावस्था में, तो हम भी छोड़ देंगे। अपने बुद्धि का प्रयोग करके वहां पर लगाना, वहां पर लड़ाई झगड़ा ना करना, नहीं अब यही होना चाहिए या वह हो। ये जो हरलाक आई, चलिए इनके अनुसार क्या हुआ भाई, इनके अनुसार हरलाक के अनुसार यह कई स्टेप में इन्होंने बांट दिया, गर्भावस्था, शैशवावस्था, फिर देखो ये बचपन वाली अवस्था, फिर बाल्यावस्था में पूर्व बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था, फिर वयः अवस्था, तब पूर्व किशोरावस्था, फिर उत्तर किशोरावस्था, तब प्रौढ़ावस्था, मध्यावस्था और वृद्धावस्था। बहुत सारा इन्होंने डिवाइड किया, बड़ा मतलब एक छोटे छोटे चीजों को लेकर के आए। तो गर्भावस्था गर्भ से जन्म तक, गर्भ में जब तक बच्चा है तब तक गर्भावस्था हरलाक के अनुसार। शैशवावस्था जन्म से दो सप्ताह अर्थात चौदह दिन कह सकते हैं, ठीक, चौदह दिन तक के बच्चे को शैशव मतलब उन्होंने शिशु कहा। उसके बाद बचपन मान लिया, चौदह दिन से दो वर्ष तक इन्होंने बचपन बना दिया, माने एक महीने बच्चे को भी बचपन में डाल दिए, ठीक। हमको लगता है कि जब से बच्चे के अंदर कुछ ज्ञान टिके, माने अगर हमको याद आए कि हम कहाँ तक याद है हमको, इससे छोटे रहे पर नहीं याद है, वहां से बचपन लेते तो ठीक था, फिलहाल वो हमारे हिसाब से हो जाएगा, तो अब हम इनके अनुसार देख लेते हैं, ठीक। अब हम ऐसा भी तो होगी स्थिति होगी जहाँ के बाद हम नीचे नहीं याद कर पाते होंगे, दो तीन साल चार साल के आसपास की बातें याद होंगी, या पाँच साल चार साल से चार साल से पुरानी यादें नहीं हैं कि उसके पहले क्या हुआ होगा, कैसे थे, या कितनी बार तबीयत खराब हुआ होगा, या कितनी बार चाटा पाए थे, ये सब सारी चीज़ें याद नहीं रहती है। तो कुछ ऐसा उसके अनुसार भी कर देते। लेकिन फिर एक बात होती है कि कोई व्यक्ति होता है जो पाँच साल से नीचे की याददाश्त नहीं रख पाता है, कोई ऐसा होता होगा जो जो तीन साल का था तब भी बात रखा होगा, भाई उस पर तो अध्ययन होना चाहिए क्या है कैसे है। बचपन अवस्था चौदह दिन से दो वर्ष, अब वो पॉसिबल है वो अध्ययन कि बचपन के कंडीशन में कुछ रिकॉर्डिंग्स करके रख लिया जाए और लास्ट में देखा जाए। हालांकि वही व्यक्ति अगर देखता रहेगा तो उसको तो बचपन याद रहेगा, फिर देखता ही रह गया तब। अदरवाइज आप देखोगे कि बहुत सारे बच्चे होते हैं अपने ही फोटो फोटो जो छोटे बच्चों का फोटो होता है, अपने ही फोटो को कुछ दिनों के बाद में भूल जाते हैं और कहते हैं बाबू, <laughs> माने छोट अपना थोड़ा बड़े हो गए तो छोटे बच्चे तो कहते हैं बाबू, <laughs> ठीक है, तो वो भी स्थिति आती है, तो वो अलग बात है। फिर कर रहे हैं पूर्व बाल्यावस्था तीन वर्ष से लेकर के छह वर्ष तक। उत्तर बाल्यावस्था को बारह से चौदह वर्ष उन्होंने बोल दिया। मैं बताया था ना कि जो बाल्यावस्था का समय था उसी में तनी से इधर तनी से उधर खिसका खिसका कर करके अपना समय इन्होंने बना लिया। वयः संधि बारह से चौदह, ठीक, वयः संधि अवस्था, ठीक, ट्रांसमिशन कह सकते हैं उसको, ट्रांजिशन स्टेज होता है, उसमें एक ऐसी अवस्था आती है।
फिर पूर्व किशोरावस्था तेरह चौदह साल से लेकर सत्रह साल तक किशोरावस्था जस्ट पहले का, फिर अठारह से इक्कीस तक उत्तर किशोरावस्था, अर्थात सत्रह से अठारह के बीच में वह किशोर है अभी। प्रौढ़ावस्था इक्कीस से लेकर चालीस साल तक प्रौढ़ है, अब आप सभी लोग प्रौढ़ हो गए हैं। मध्यावस्था इकतालीस से लेकर के साठ साल तक अब आप मध्य जिंदगी में है, कितने लोग तो इसी में चल दे रहे हैं, नारायण बोल दे रहे हैं। फिर साठ साल के बाद वाली वृद्धावस्था, बहुत सारे लोग मनौती माने थे कि हम वृद्ध न हुए, तो उनका क्या हुआ कि बेचारे उसके समय से पहले ही क्या हुए, वो चल दिए। यहाँ देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखा गया है कि जन्म पूर्व काल जो गर्भावस्था है उसको तीन कालखंडों में डिवाइड किया गया है। कौन कौन है? एक डिंबावस्था, पिंडावस्था, ठीक, हाँ, तीन कालखंड, डिंबावस्था, पिंडावस्था, एक और होता है उसका नाम ही यहाँ से गायब हो गया है, ठीक। गर्भ गर्भधारण से शिशु के जन्म की अवधि को प्रसव पूर्ण या जन्म पूर्व काल कहा सकता है, प्रसव पूर्ण कह सकते हैं, माने प्रसव नहीं हुआ, बच्चा नहीं पैदा हुआ है तब से, ठीक। तो वो समय वाली, तो वो समय होती है चालीस सप्ताह या दो सौ अस्सी दिन या नौ महीने दस दिन, ऐसा कहा गया, ठीक है। तो फिलहाल वो तीनों, एक एक और नाम होता है, कुछ और होता है, उसका नाम देखिए याद नहीं आ रहा दिमाग पे, तो ये यहाँ पे एक लिखा ही नहीं गया है। चलिए फिलहाल आगे हम लोग देखते हैं। शैशवावस्था जो है कोल के अनुसार, ये जो पीछे भी क्वेश्चन बना था इस पे भी क्वेश्चन बनता रहता है। जन्म से दो वर्ष तक के, के बच्चे को कहा जाता है शैशवावस्था। जब कभी क्वेश्चन दे देते हैं वहां साफ साफ नहीं लिख रहते हैं किसके अनुसार, तो बड़ी समस्या होती है। और अगर ऑप्शन में जन्म से दो वर्ष दिख जाए तो आप इसको ही ठीक कीजिएगा, फिर जीरो से छह वर्ष को आप मत कीजिएगा, क्योंकि इसको तब वो करेक्ट मान लेंगे। माने शिशु, प्योर शिशु तो इसी में है ना। अगर हम बात करें जीरो से छह वर्ष तक, तो कुछ लोग तो इसी में जो है पूर्व बाल्यावस्था को भी ला दिए। तो अगर हम देखें तो जो प्योर तरीके से बात करें तो जीरो से दो वर्ष तक भाई जो है जन्म से दो वर्ष तक वो शिशु है। फिर आगे हम बात करेंगे प्रारंभिक बाल्यावस्था दो से पांच वर्ष तक, जो बाल्यावस्था के बाद आना छह वर्ष के पहले आप दो से पांच कर दिए। मध्य बाल्यावस्था को छह से बारह कर दिए, बालिकाओं के लिए छह से दस थोड़ा अलग कर दिए। पूर्व किशोरावस्था या फिर हम कह सकते हैं उत्तर बाल्यावस्था, बालक हेतु यह तेरह से चौदह साल, लेकिन लड़कियों के लिए ग्यारह से बारह साल। प्रारंभिक किशोरावस्था बालक हेतु पंद्रह से सोलह, बालिकाओं के लिए तेरह से चौदह साल। मध्य किशोरावस्था जो है बालक हेतु सत्रह से अठारह वर्ष है, जबकि बालिका के लिए पंद्रह से सत्रह। उत्तर किशोरावस्था बालक हेतु उन्नीस से बीस वर्ष तक और बालिका हेतु अठारह से बीस वर्ष तक है। ये सब डाटा को याद रखना थोड़ा कठिन हो जाता है। हमको लगता है कोल के अनुसार वाला थोड़ा सा कर लोगे अच्छे से तो एक माइंड में बन जाता है, क्योंकि इन्होंने बड़े थोड़े थोड़े में कर करके डिवाइड कर दिया। या फिर आप एक पीछे जो दिया गया था यह वाला हरलाक वाला, इसमें भी बहुत छोटे छोटे दिनों को लेकर के इन्होंने बताया है, तो आप इसको भी देख सकते हैं, ठीक है। तो यह रहा, ये जो तीन चरण थे ना, देखो यहाँ पे आ गया डिंबावस्था, बीजावस्था, डिंबावस्था और फिर यहाँ पे हो गया रोपणावस्था, ठीक। यहीं फिर आगे देखो पिंडावस्था, इसी का नाम है बीजावस्था इसका, फिर क्या भ्रूणावस्था, और एक अवस्था हो जाएगा आपका और आगे वह क्या हो जाएगा आपका गर्भस्थ शिशु, जो आगे भी चलेंगे हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए अब आगे हम लोग सभी लोग चर्चा करने वाले हैं गर्भावस्था और गर्भ धारण से लेकर के जन्म तक के बारे में, फिर आगे एक एक अवस्थाओं के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो जो लोग भी अभी तक देख रहे हैं, अगर लेसन अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, और जो भी कुछ थोड़ी बहुत कमियां रह गई हैं आप लोग उसको कमेंट करके जरूर बताइएगा, उसको आगे दूर कर लिया जाएगा। फिलहाल सभी लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तभी के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, जय हिंद। अच्छा, नोट्स में जो कहीं थोड़ी बहुत अगर वो छूटा है तो उसको आप लोग अभी आगे मिल जाएगा, तो उसको आप लोग यहाँ पर जोड़ लीजिएगा, ठीक है। और प्रूफ रीडिंग में कहीं थोड़ा बहुत छूट गया होता है, मैं पहले ही बता दिया था कि यह जो क्लास है यह पूर्ण रूप से E-Learning with Durgesh का जो नोट्स छपा है, जो आप लोगों को दिया जाता है, उस पर आधारित है, उसी को हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। और उसमें जितने पॉइंट्स दिए गए हैं, जितने टॉपिक्स हम उसमें मेंशन किया गया है, उन्हीं टॉपिक पर हम लोग यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, उसी को हम समझ रहे हैं। जो नोट्स आप लोग परचेस करते हैं उसको हम लोग पढ़ रहे हैं, उसमें आने वाली जो समस्याएं हैं पढ़ते वक्त में जो लोग नहीं समझ पाते हैं तो उनके लिए एक बहुत अच्छे से सहारा मिल जाएगा। यही नोट्स जो लोग परचेस करते हैं उनको भी दिया जाता है। तो आप सभी लोगों से यही उम्मीद करेंगे कि आप लोग क्लास भी कीजिए, पढ़ते रहिए, नोट्स वगैरह जो आपका मिला है वो पढ़ते रहिए। जो लोग नहीं लिए हैं वो लोग आप लोग ले भी सकते हैं, ज़रूर आप लोग लीजिए उसको और पढ़िए अधिक से अधिक। जितना आप दो बार तीन बार पढ़ोगे उसमें जो छोटी मोटी थोड़ा बहुत जो गलतियां होंगी वो भी पकड़ में आ जाएंगी। छापते वक्त में इसमें थोड़ी बहुत हो सकता है अशुद्धियाँ रह गई हों, जैसे भी देखो कहीं कहीं छोटी मोटी मिल जा रही हैं, तो सब सारी चीज़ें आप पढ़ते रहेंगे, समझते रहेंगे, वो सब कुछ दूर होता रहेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, गर्भावस्था से प्रारंभ करेंगे। तभी के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, जय हिंद।